नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आदित्य कुणर एस्टो साइंस चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों हमारा चैनल निशुल्क जोतिशे परामर्ष उपलब्द कराता है अपनी फ्री कंसल्टेशन पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें स की कोई भी नोटिफिकेशन आप तक जल्दी ही पहुंच जाए कन्याराशी आठ नौ और दस फरवरी आपके लिए आर्थिक दिस्टी से और लाब के दिस्टी से बहुत ही शुब और लाबदायक है दोस्तों कन्याराशी वालों के लिए आठ फरवरी से लेकर 10 तारिक शाम तक का समय अत्यंत शुब है कन्या राशी वालों के लिए बहुत ही भाग्याशालीश समय है ये अफसर आपके लिए बहुत ही खास है ये मौका आपके लिए बहुत ही शांदार रहेगा दोस्तो इस समय में आप जो भी फैसला लेंगे उस फैसलों में आपको बड़ी सफलता बड़ी काम्याबी हासिल होगी, इन दिनों में आपकी पूर्णतह जीत होगी, चंद्रमा मीन राशी से आपके व्यपार भाव से आपके शप्तम भाव में भ्रह्मन करेंगे, आठ तारीक तक पूर्ब भादर प्रधा नक्षत्र दोपहर तक रहेगा, ब्रिहस्पती देव का ग्यारवे इस्थान के स्वामी है, दोस्तो लाब भाव के स्वामी आपके व्यपार भाव में आने वाले हैं, इन तीन दिनों में आपकी इंकम बहुत जादा बढ़ेगी, बिजनस में मुनाफे के सौदे होंगे, अपने कारोबार में आपको जबरदस्त तरक्की मिलेगी, इन दिनों में जॉब करने वालों को प्रोमोशन भी हासिल हो सकती है, जिनके पास जॉब नहीं है, उन्हें भी नए जॉब्स के ओफर आएंगे, आपके विवाहिक जॉरिदार के साथ हार्मनी होगी, आपके मेरिट लाइफ में खुशिया आएंगी, इस समय में पार्टनर लगने के पूरे आसार है, इन दिनों में आपके जो भी पुराने धन रुके हुए थे, वो भी आपको प्राप्त होंगे, अपने कारोबार में आपको बड़ी कामियाबी हासिल होगी, आर्थिक दिष्टी से आप खुद को बहुत ज़्यादा शक्षम वो मजबूत महसूस करेंगे, आपके मन में प्रसंता रहेगी, नैने लोगों से आपके संबंद कायम होंगे, वैपार में दिन दोगनी, राचोगनी आप कामियाब होंगे, इन दिनों में लिए गए फैसलों से आपको कामियाबी मिलेगी, कन्याराशी वाले इस समय में अपने कारोबार के और यात्राओं में भी आप जा सकते हैं दोस्तों ये समय आपके लिए बहुत शांदार और भाग्यशाली रहेगा दोस्तों अगर आपको ये दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही कॉमेंट बॉक्स में जैश्री राम लिखना ना भूले धन्यवाद दोस्तों